Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों, आज के video में हम जानकारी लेंगे folic acid tablet के बारे में। आ, इस टैबलेट का नाम है vitafol. इसके क्या-क्या यूजेस हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट्स और इसके डोसेज के बारे में इस video में हम डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो के आखिर तक मेरे साथ बने रहिएगा और जानने की कोशिश करिएगा कि ये folic acid किन किन चीज़ों में यूज़ होता है और इसके साइड इफ़ेक्ट्स और डोजेस के बारे में। तो वीडियो को शुरू करते हैं और आगे बढ़ते हैं, चलिए।
अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन के बटन को दबाकर Power Of Knowledge के नए वीडियोस को सबसे पहले पाइए।
तो सबसे पहले बात करते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। तो इसका कंपोजिशन जैसे कि आप यहाँ पर देख ही सकते हैं, ये है folic acid tablet 5 mg का है ये। तो folic acid का यूजेस क्या-क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों, folic acid जो है वो मदद करता है हमारी बॉडी में जब कभी भी न्यू सेल बनते हैं तो folic acid जो है उसमें हेल्प करता है। वैसे बहुत सारी चीज़ें और इन्वॉल्व होती है न्यू सेल्स प्रोड्यूस होने में, लेकिन उसमें folic acid का भी एक अहम रोल होता है। तो folic acid जब कभी भी हमारी बॉडी में न्यू सेल बनते हैं तो उसमें मदद करता है। Folic acid की कमी हो जाए तो एनीमिया जिसे कहते हैं, ये ज़्यादातर फीमेल्स में होता है। एनीमिया की कमी जिसे कहते हैं, खून की कमी हो जाती है, एनीमिया है। तो एनीमिया में अगर आप folic acid यूज़ करेंगे तो ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प देगा। और folic acid के और भी बहुत सारे यूजेस हैं, मैं आपको और भी गिना देता हूँ। Folic acid जो है वो ह्यूमन बॉडी के डेवलपमेंट में बहुत ज़रूरी होता है। तो जब कभी भी बॉडी डेवलप होती है तो folic acid उसमें बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। आपने, आप में से बहुत लोगों ने सुना होगा कि जेनेटिक मटेरियल जिसे डीएनए कहा जाता है, उसके प्रोड्यूस करने में भी ये जो है folic acid शामिल होता है। तो दोस्तों, ये folic acid बहुत ही इम्पोर्टेंट है हमारी बॉडी के लिए। तो ये folic acid ज़रूरी नहीं कि आप टैबलेट से ही लें, ये बहुत सारी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में भी पाया जाता है। आ, वैसे अभी मेरा वो टॉपिक तो नहीं है, लेकिन folic acid के बारे में अगर आप मैं आपको बताऊं तो ये वेजिटेबल्स वगैरह में भी मिल जाता है। आ, ये आ, और किन चीज़ों में यूज़ होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। Folic acid वैसे फ़ीमेल्स में ज़्यादा, फ़ीमेल्स को ज़्यादा रिकमेंड किया जाता है, मेल्स में भी यूज़ होता है, यानी जेंट्स और जो लेडीज़ होते हैं, लेडीज़ में ज़्यादातर ये उन फीमेल को रिकमेंड किया जाता है जो प्रेग्नेंट होना चाहती हैं या ऑलरेडी प्रेग्नेंट हैं। ये उन लोगों को ज़्यादा, उन फीमेल्स को ज़्यादा डॉक्टर रिकमेंड करते हैं। आ, क्योंकि pregnancy में जो है बॉडी डेवलपमेंट और जो है खून की कमी वगैरह ज़्यादा हो जाती है, ये इसलिए फॉलिक एसिड जो है ये फीमेल्स को ज़्यादातर रिकमेंड किया जाता है। अब अगर मेल की बात करें, जहाँ मतलब जेंट्स की अगर बात की जाए तो जेंट्स में फॉलिक एसिड किस तरीके से काम आ सकता है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि मैंने अभी बताया कि न्यू सेल प्रोड्यूस करने में ये जो है वो हेल्प करता है। और इस ये एक और रिसर्च से ये भी पता चला है कि ये जो अल्जाइमर डिजीज़ है ये उस बीमारी में भी फॉलिक एसिड जो है वो हेल्प करता है। अल्जाइमर के बारे में अगर आप शॉर्ट में मैं अगर आपको बताऊँ तो भूलने की बीमारी जिसे कहते हैं, ये मेल्स और फीमेल दोनों में पाई जाती है। ये उन पेशेंट्स को ये दे सकते हैं फॉलिक एसिड। और फॉलिक एसिड का और एक बहुत अच्छा यूज़ है जो आपको एंटी डिप्रेशन यानी डिप्रेशन में जाने से बचाता है। तो फॉलिक एसिड वगैरह अगर आप ज़्यादा यूज़ करते हैं, यानी फॉलिक एसिड अगर आप यूज़ करते हैं तो ये आपको डिप्रेशन से भी बचाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर यूजेस से पहले मैं आपको प्रिकॉशन के बारे में बता दूँगा कि प्रिकॉशन आपको क्या लेना है इसको यूज़ करने से पहले। आगे मैं साइड इफ़ेक्ट्स की भी बात करूँगा। तो लेने से पहले, इसको यूज़ करने से पहले आपकी कंडीशन आपको होना पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसे नहीं कि अगर आपने इसकी यूजेस सुने और आपको बहुत अच्छा लगा कि अरे हाँ ये आ, इस चीज़ में यूज़ होता है, इस चीज़ में यूज़ होता है तो हम भी इसे यूज़ कर सकते हैं। पहले आपको पता करना होगा कि आपकी कंडीशन क्या है और वो आपको आपके डॉक्टर ही बेटर बता सकते हैं। जो आपकी बॉडी की कंडीशन है उसे पहले जानना होगा, उसके बाद ही आप कोई भी medicine स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये आपको जो फॉलिक एसिड के बारे में मैंने जानकारी दी ये आपको इम्पोर्टेंट और जो है समझ में आई होगी। अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं या डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए video में आगे बढ़ते हैं और अब हम जानने की कोशिश करते हैं कि इसके डोसेज क्या-क्या हो सकते हैं। तो दोस्तों डोसेज की बात की जाए तो इसके डोसेज जो है वो वन टैबलेट बाय माउथ खाना खाने के बाद आप सुबह ले सकते हैं। आ, कोई दिन में एक बार लेना है इसे और जो है ज़्यादा कुछ इसमें एक्स्ट्रा है नहीं। आप इसको दिन में एक बार खाना खाने के बाद सुबह या शाम जब भी जैसे भी आपके डॉक्टर आपको रिकमेंड करें वैसे आप इसको ले सकते हैं। दोस्तों इस टैबलेट की मैन्यु मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी की बात की जाए तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं cipla है। cipla बहुत ही ब्रांडेड और अच्छे प्रोडक्ट्स बनाती है। तो इसको प्रोड्यूस करने वाली जो कंपनी है वो है cipla. दोस्तों इसमें एक और टैबलेट आती है, मतलब जैसे कि सेम कंटेंट है लेकिन दूसरी कंपनी की है, वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं दोनों का कंटेंट सेम है, कोई इसमें फ़र्क नहीं है।
आपको कंपनी के पीछे नहीं जाना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये है रोसिल और ये है cipla, यानी इसको प्रोड्यूस करने वाली कंपनी अलग है, लेकिन इसका जो कंटेंट है यानी इसका जो कंपोजिशन है आप इसमें भी देख सकते हैं folic acid tablet है, इसमें भी आप देख सकते हैं कि folic acid tablet है। तो दोनों का कंटेंट सेम है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ये कंपनी कौन सी है और कौन सी नहीं। तो आप हमेशा ये ध्यान रखिए कि आप जो कंपोजिशन ले रहे हैं वो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। अब इसके जो आ, और डिटेल्स की बात की जाए जो इसके बैक साइड में दी गई है, वो जैसे कि आप यहाँ पर देख ही सकते हैं कि इसके अंदर 5 mg folic acid है एज डायरेक्टेड बाय फिजिशियन। देखिए यहाँ पर भी इन्होंने यही कहा है कि जैसे आपके डॉक्टर आपको रिकमेंड करे वैसे आपको डोजेज लेना है। वैसे ये ज़्यादातर दिन में एक बार खाना खाने के बाद में दिया जाता है और बच्चों से इसे दूर रखें। एमआरपी की बात की जाए दोस्तों तो ये फोर्टी सिक्स रुपीज़ की है और अगर एक्सपायरी देखा जाए तो ये 2022 तक है, यानी दो साल आपको इसे है, मतलब दो बीस में बनी थी, 2020 में बनी थी और 2022 तक इसकी एक्सपायरी ख़त्म हो जाएगी। तो अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स की। दोस्तों हर टैबलेट की कुछ ना कुछ साइड इफ़ेक्ट्स होती हैं, किसी की कम किसी की ज़्यादा, लेकिन होती तो हैं। तो साइड इफ़ेक्ट्स की अगर बात की जाए तो हो सकता है कि आपको फ़ीवर हो जाए, वीकनेस, कमज़ोरी वगैरह आ सकती है, स्किन रैशेज़ भी हो सकते हैं, इरिटेशन भी हो सकता है, यानी अगर आपको हो सकता है कि खुजली वगैरह जिसे कहते हैं खुजली होने लगे, या आपकी जो स्किन जो है उसमें रैशेज़ वगैरह आना शुरू हो जाएंगे। और ये भी हो सकता है कि आपको ब्रीदिंग इशू हो जाए, सांस लेने में तकलीफ़ भी हो सकती है, और भी बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। ये जो मैंने आपको गिना ये कुछ हैं। अगर आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स होने लगे तो आप तुरंत कोई भी medicine हो आप तुरंत उसे यूज़ करना बंद कर दीजिए, क्योंकि ये आपकी health के लिए बहुत ख़तरनाक हो सकता है। इसको यूज़ करना बंद करें और अपने डॉक्टर की सलाह लें। बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी medicine स्टार्ट ना करें। दोस्तों मैं बार-बार कहता हूँ कि आपको जो है बिना डॉक्टर की सलाह के आपको कोई भी medicine यूज़ नहीं करना है। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को समझ लेंगे तो आपके लिए बहुत फ़ायदा होगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेशनल वीडियो है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इसे इस वीडियो इस इन्फॉर्मेशनल वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले video में। Till then take care, bye bye.